जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि central bank of india में kyc form kaise भरा जाता है। और मैं साथ में आपको यह भी बताऊंगा कि इसके साथ साथ कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा ताकि आपको कोई भी बैंक में प्रॉब्लम नहीं हो। तो इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको कोई भी समस्या ना आए और गलती नहीं करिएगा। अगर गलत करेंगे तो फिर से आपको फॉर्म भरना पड़ेगा, तो फिर आपको परेशानी होगी। तो बैंक में सबसे पहले जाएंगे, इस फॉर्म को वहाँ पे रखा रहता है, आप बैंक में बोलेंगे मुझे kyc form चाहिए, आपको सिंपली दे देगा। ठीक है, तो इस फॉर्म को कैसे भरेंगे आप पूरा वीडियो को देखिए, समझ में आ जाएगा। सबसे पहले इस फॉर्म को भरेंगे। यहाँ पर लिखा है please fill in English and and in block letter, यानी इसका मतलब है और ब्लैक इंक, यानी आप ब्लू या ब्लैक पेन से इस फॉर्म को भर सकते हैं। और इसको जो भी भरेंगे आप फॉर्म को, वो पूरा का पूरा कैपिटल लेटर में ही होना चाहिए, ध्यान समझिएगा। तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है नेम, आपका जो भी नाम है वो नाम यहाँ पर लिख दीजिएगा। पहले अपना नाम लिखना, जो भी नाम हो। उसके बाद एक बॉक्स को छोड़ दीजिएगा। उसके बाद आप कुमार लिखते हैं तो कुमार लिखिएगा। उसके बाद एक बॉक्स को छोड़ करके आप जो भी कास्ट लिखते हैं तो वो लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर लिखा है फादर्स स्पाउस नेम, ठीक है, तो आप अपने पिता पिताजी का नाम यहाँ पर लिख करके, आप अपने पिता का नाम लिख करके एक बॉक्स छोड़ के उसका कास्ट भी लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आप क्या करना होगा कि यहाँ पर आप अपने एक फोटो बढ़िया से फोटो लगा लगा देंगे और उस फोटो पर आपको साइन भी करना होगा। ध्यान समझिएगा, फोटो लगा देंगे और इस कोना से साइन करते हुए फोटो पर जाना है, ठीक है। अगर नहीं समझ में आए तो आप बैंक में एक बार पूछ लेना कैसे साइन करना है फोटो पर, ठीक है, लेकिन फोटो आपको चिपकाना होगा यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरा नंबर में है जेंडर, आप मेल हैं कि फीमेल है। अगर लड़की रहेगा तो फीमेल में मारेगा टिक, अगर मेल रहेगा तो, यदि लड़का रहेगा तो मेल में टिक मारेगा, ठीक है। तो मैंने मेल में टिक मारा है। उसके बाद मैरिड स्टेटस, यदि आप सिंगल हैं तो सिंगल में टिक मारेंगे, अगर आपका शादी हो गया है तो मैरिड पे टिक मारेंगे। उसके बाद सी नंबर में है डेट ऑफ बर्थ, यानी आपका जो भी जन्म तिथि है वो जन्म तिथि आप यहाँ पर भर दीजिएगा, सही सही आधार कार्ड से देखकर कोई गलत ना हो। उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, तीसरा नंबर में है नेशनलिटी, नेशनलिटी में इंडियन में टिक मार लीजिएगा। उसके बाद है चौथा नंबर में स्टेटस, यहाँ पर आप क्या करेंगे रेसिडेंटल इंडिविजुअल में टिक मार लीजिएगा। उसके बाद आता है पैन, फाइव नंबर में है पैन, यानी आपका पैन कार्ड नंबर जो भी हो आप पैन कार्ड नंबर इसमें भर दीजिएगा।
ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है unique identity number U I D Aadhaar, इसका मतलब है कि आप इसमें आधार नंबर आपको भरना होगा। ध्यान समझिएगा, आपका जो भी आधार कार्ड नंबर हो आप अपने आधार कार्ड में देख करके यहाँ पर भर दीजिएगा, ठीक है। मैं समझाने के लिए आपको यहाँ पर कुछ लिख दिया हूँ। उसके बाद छठा नंबर में है proof of identity submitted for PAN expanded case, ठीक है, यानी आप क्या प्रूफ देना चाहते हैं, तो यहाँ पर लिख देंगे आप यूआईडी है, आधार लिखा है, आपने प्रूफ के तौर पर आइडेंटिटी के तौर पर दिए हैं आधार नंबर, तो आप आधार कार्ड देंगे। यहाँ पर आधार कार्ड पे टिक मार लीजिएगा। यहाँ पर लिखा है address details please see guidance overlap, ठीक है। यहाँ पर, यहाँ पर लिखा है एड्रेस फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस, आपका जो भी एड्रेस है आपको एड्रेस यहाँ पर भरना होगा। ध्यान समझिएगा, आप अपना विलेज लिख देंगे, पोस्ट ऑफिस लिख देंगे, ठीक है, पुलिस स्टेशन लिख देंगे, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पर लिखा है सिटी, टाउन या विलेज, इन तीनों में से आप कोई भी भर सकते हैं। उसके बाद स्टेट, मैं बिहार से हूँ तो मैं बिहार लिखा हूँ, आप जो भी स्टेट से हो वो भर सकते हैं। उसके बाद कंट्री में इंडिया कर दीजिएगा। उसके बाद पिन कोड आपका जो भी हो वो पिन कोड लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर है कॉन्टैक्ट डिटेल्स, कॉन्टैक्ट डिटेल्स में है टेलीफोन नंबर या मोबाइल नंबर, तो मैं फिलहाल मोबाइल नंबर दिया हूँ, आप भी अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल दीजिएगा। उसके बाद है यहाँ पर ईमेल आईडी, तो आपका अगर ईमेल आईडी है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो आप छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर तीसरा नंबर में है कि proof of address to be provide by applicant, यहाँ पर प्रूफ के तौर पर आप कुछ भी दे सकते हैं, passport, ration card, driving licence, voter identity card, कुछ भी दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद चौथा नंबर में है यहाँ पर permanent address of resident applicant if different from above, यानी आपका जो एड्रेस ये था भरे हैं, जो भी आप एड्रेस ये भरे हैं, और इसमें परमानेंट एड्रेस में कोई, यानी कॉरपोरेंडेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस में कोई मतलब डिफरेंट नहीं है, नहीं ना है, यानी कोई अंतर तो नहीं है। अगर अंतर है तो आप लिख दीजिए, नहीं तो आप पूरा जो भी एड्रेस यहाँ पर उतारे हैं सेम एड्रेस आप यहाँ पर उतार सकते हैं, ठीक है, उतार दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप आ जाएंगे, यहाँ है अदर डिटेल्स। अदर डिटेल्स मतलब कि ग्रोस एनुअल इनकम डिटेल्स, यानी सालाना इनकम आपका क्या है साल में, तो वेलो में है आपका, देखिए सकते लिखे, लिखा है एक लाख, एक लाख पचास हजार, ठीक है, पाँच लाख से दस लाख, दस लाख से पच्चीस लाख, यानी आप कितना सालाना में कमा लेते हैं। तो मैं अपने हिसाब से मार दिया हूँ एक लाख में। उसके बाद नेटवर्थ आपका कितना है, यहाँ पर मैंने दो लाख दिया हूँ। अगर आपको नहीं पता है तो आप इसमें छोड़ भी सकते हैं, ठीक है, इसको छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है दूसरा नंबर में ऑक्यूपेशन। ऑक्यूपेशन मतलब आपका क्या व्यवसाय है, बिजनेस करते हैं, हाउस वाइफ है, प्राइवेट सेक्टर सर्विस में काम करते हैं, पब्लिक सेक्टर में, गवर्नमेंट सर्विस है, बिजनेस करते हैं, तो मैंने बिजनेस में टिक मारा हूँ। अगर प्रोफेशनल है, एग्रीकल्चर है, रिटायर्ड है, ठीक है, स्टूडेंट है, तो आप जो भी हैं वो मैं टिक मार लीजिएगा, ठीक है।
उसके बाद डिक्लेरेशन नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर पैलेस में आप अपना जहाँ बैंक है वहाँ का पैलेस का नाम डाल दीजिएगा। उसके बाद जिस तारीख को फॉर्म जमा करेंगे उस तारीख का डेट डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर सिग्नेचर ऑफ अप्लीकेंट, आप अपना साइन करिएगा। ध्यान से बैंक में जैसे साइन करते हैं वैसे ही साइन करना है आपको। अगर हिंदी में करते हैं तो हिंदी में करेंगे, अगर अंग्रेजी में करते हैं तो अंग्रेजी में करेंगे। ये आप बात आपको ध्यान रखना होगा, नहीं तो बाद में फॉर्म को रिजेक्ट कर देगा आपको। उसके बाद नीचे में आ जाना है आपको। नीचे में आ जाने के बाद लिखा है फॉर ऑफिस यूज ओनली, यानी इसके नीचे में आप कुछ नहीं भरेंगे। ये बैंक का काज है, ये बैंक में जो भी काम होगा वो बैंक वाले भरेंगे, इसमें आपको कुछ छेड़खानी नहीं करना है। रही बात आपका डॉक्यूमेंट कैसा लगेगा तो मैं आपको बता देता हूं। इसके साथ आप लोग क्या करेंगे, आधार कार्ड का फोटोकॉपी, पैन कार्ड का फोटोकॉपी और बैंक पासबुक का फोटोकॉपी, तीनों का फोटोकॉपी करा के इसमें अटैच करके जमा करेंगे। आपको 20 से 25 मिनट में आपका केवाईसी कर देगा वहां पर और आपका जो भी प्रॉब्लम होगा वो सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा हो वो हमें कमेंट में जरूर बताना, अच्छा लगा हो तो लाइक करना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।